इंजीनियरिंग एस्पिरेंट्स के लिए जिन्होंने बीटेक कर रखा है, जिनकी उम्र 20 से 27 साल है, अनमैरिड मेल्स हैं, फीमेल्स हैं, इनके लिए इंडियन आर्मी दो एंट्री लाती है। इन दो एंट्री का नाम है टीजीसी और एसएससी टेक। जी हाँ, ये दो एंट्री हर इंजीनियरिंग ग्रेजुएट को एक मौका देती है इंडियन आर्म्ड फोर्सेस में कमीशन अफसर बनने की। इन दोनों एंट्री में क्या डिफरेंस है, आइए जानते हैं। नमस्कार डिफेंस एस्पिरेंट्स, स्वागत है Trishul Defence Academy के यूट्यूब चैनल पे। SSC Tech Vs TGC, ये कॉन्स्टेंटली मेरे पास सवाल बने हुए हैं कि भैया दोनों में क्या डिफरेंस है, आइए जानते हैं दोनों के बीच में डिफरेंस। SSC Tech का फुल फॉर्म है short service commission technical entry और टीजीसी को बोलते हैं टेक्निकल ग्रेजुएट्स। तो इन दोनों के बीच में technical graduate course and SSC tech के बीच में क्या डिफरेंस है? एसएससी जैसे कि नाम है शॉर्ट सर्विस कमीशन, ये एक शॉर्ट सर्विस कमीशन है। ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद 10 साल का टेन्योर है, इसको 4 साल और एक्सटेंड किया जा सकता है, 14 साल का टेन्योर। वहीं टीजीसी परमानेंट कमीशन है, till the age of retirement आप सर्व करेंगे भारतीय फौज में और रिटायरमेंट के बाद आपको पेंशन मिलेगी। वहीं एसएससी टेक में किसी प्रकार की कोई पेंशन नहीं है। चलिए, एसएससी टेक में both boys and girls can apply और दोनों अनमैरिड होने चाहिए, लेकिन टीजीसी में only unmarried males can apply. Training, training की बात करें तो 49 वीक्स की ट्रेनिंग एसएससी टेक्निकल की होगी और टीजीसी की ट्रेनिंग इंडियन मिलिट्री एकेडमी में होगी, वहीं एसएससी टेक की ट्रेनिंग ओटीए चेन्नई में होगी। ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी चेन्नई में जो जा रहा है वो शॉर्ट सर्विस कमीशन के लिए है, इंडियन मिलिट्री एकेडमी में जो जा रहा है वो परमानेंट कमीशन के लिए है। जैसे कि मैंने बोला था, शॉर्ट सर्विस कमीशन टेक्निकल का टेन्योर 10 साल का होता है ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद, 4 साल और एक्सटेंडेबल 14 इयर्स, वहीं टीजीसी का till the age of retirement. अब महत्वपूर्ण difference short service commission technical और टीजीसी के कट ऑफ के बारे में। भैया देखो, ये एक डायरेक्ट एंट्री है, आप फॉर्म भरोगे based on your BTech percentage, आपके बीटेक में क्या परसेंटेज है उसके बेसिस पे आपका फॉर्म शॉर्टलिस्ट होगा। फॉर्म शॉर्टलिस्ट होने के बाद आपको सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड इंटरव्यूज के लिए बुलाया जाएगा। एसएससी टेक्निकल के लिए BTech electrical, electronics, computer science आमतौर पे 60 की लपेट में फॉर्म्स को शॉर्टलिस्ट कर रहा है। यानी कि शॉर्ट सर्विस कमीशन में हमेशा कैंडिडेट्स को भारी तादाद में बुला रहे हैं, क्योंकि यार आजकल 60% सबके होते हैं। ठीक, एक बार ऐसा हुआ है कि कंप्यूटर साइंस 76% गया है, अदरवाइज आप हमेशा देखोगे तो शॉर्ट सर्विस कमीशन टेक्निकल में बीटेक सिविल 60%, बीटेक इलेक्ट्रिकल 63%, इलेक्ट्रॉनिक 60%, मैकेनिकल 60%, मिसलेनियस 60%। वहीं टीजीसी में देख लो भैया 70-75 की लपेट में, बीटेक इलेक्ट्रॉनिक्स 76, बीटेक सिविल 72, BTech computer science 79%, BTech mechanical 80%। यानी कि जो मेरिटोरियस स्टूडेंट्स हैं उसको टीजीसी बुला रहा है और मास सेगमेंट को एसएससी टेक बुला रहा है। यानी कि अगर आप पढ़ाई में एवरेज हैं, आपके नई 70 है, नई 75 है, नई 80 है, मात्र 60% है, तो आप एसएससी टेक का फॉर्म भरिए। वहीं टीजीसी के लिए आपके पास बीटेक में 75 प्लस होना अनिवार्य है। अगर बीटेक मैकेनिकल है तो भैया 80% का कट ऑफ जाएगा। नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो एसएससी टेक में भारी मात्रा में वैकेंसीज आ रही हैं, 350 से 380। वहीं टीजीसी में मात्र 30 वैकेंसीज आ रही हैं। तो डिफेंस एस्पिरेंट्स, ये था basic difference between short service commission technical and TGC. याद रखिएगा टीजीसी के लिए कट ऑफ अच्छा चाहिए पढ़ाई में। अगर आपके अच्छे नंबर हैं तो टीजीसी के थ्रू आप बीटेक होल्डर्स अप्लाई करेंगे, और पढ़ाई में अगर एवरेज है बीटेक होल्डर्स तो एसएससी टेक के थ्रू अप्लाई करेंगे। वहीं लड़कियों के लिए सिर्फ शॉर्ट सर्विस कमीशन टेक्निकल है। ये एंट्री बहुत पुरानी है। Trishul Defence Academy की स्थापना 2003 में हुई थी by late wing commander Anoop Mehrotra ji. ये एंट्री 2007-2008 से चल रही है। उन दिनों फौज में अफसरों की कमी हो रही थी, तो फौज ने कहा कि यार बीटेक ग्रेजुएट्स को भी मौका देते हैं। तो अपने आप में बड़ी अच्छी एंट्री है SSC tech and TGC. अगर आप भी एक बीटेक होल्डर हैं और देश की सेवा करना चाहते हैं, कहते हैं ना सेवो, कहते हैं ना सेवो परमो धर्मा, सबसे बड़ा धर्म है देश सेवा, देश सेवा परमो धर्मा। एस्पिरेंट्स, अगर आप भी इस विचारधारा के हैं, आप बीटेक होल्डर हैं, तो आपको एसएससी टेक और टीजीसी का फॉर्म भरना है। एसएससी टेक का तो फॉर्म आप भी रखा है, आपको कुछ नहीं करना है, आपको सर्विसेज सिलेक्शन बोर्ड इंटरव्यूज की तैयारी करनी है करनी है। Trishul Defence Academy में 14 दिन का ये एसएसबी का कोर्स होता है जो हर ऑल्टरनेट मंडे को स्टार्ट होता है। हमारे पास हमारा अपना खुद का जीटीओ ग्राउंड है। ये पूरी की पूरी SSB interviews colonel Pankaj Mehrotra sir के गाइडेंस में चलती है and colonel Soumitra Dutt sir जो खुद सेना में सिलेक्शन बोर्ड्स में इंटरव्यूइंग ऑफिसर थे एंड जीटीओ अधिकारी थे। अगर आप भी बीटेक होल्डर हैं और आपकी विचारधारा है देश सेवा परमो धर्मा, आपकी विचारधारा है इंडियन आर्मी को ज्वाइन करने की, तो इस नंबर पे कांटेक्ट करें अधिक जानकारी के लिए। याद रखिएगा, एक तो बीटेक, ऊपर से आर्मी की यूनिफॉर्म, ऊपर से अच्छी सैलरी, सोसाइटी में रिस्पेक्ट, इससे अच्छा कॉम्बिनेशन कहीं भी नहीं हो सकता। एस्पिरेंट्स तुरंत SSC Tech एवं टीजीसी की जानकारी के लिए हमारे इस नंबर पे संपर्क करें। Thank you, जय हिंद। यहां पे मैं एक बात बोलना चाहूंगा कि Trishul Defence Academy का मेन कैंपस इलाहाबाद में है और हमारे ब्रांचेस दिल्ली और रांची में भी हैं। घर बैठे भी Trishul Defence Academy से जुड़ा जा सकता है हमारे खुद के Trishul Defence Academy के ऐप के द्वारा। आज ही ऐप डाउनलोड करें। Thank you, जय हिंद।
अब डिफेंस एग्जाम क्रैक करना हुआ और भी आसान। Trishul Defence Academy लेकर आए हैं बिल्कुल ही एडवांस लर्निंग ऐप। तो आज ही ज्वाइन करें और स्टार्ट करें अपनी ऑनलाइन क्लासेस।